इस वीडियो में गाइस बेसिकली मैं आप लोगों को ये बताऊंगी कि जब आप BORDER Cross कर लेते हो उसके बाद का क्या प्रोसेस है। मैं हूं अमिता और स्वागत है आप सभी का मेरे channel FitLifeByAmita पे। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। हर साल लोग अमेरिका BORDER Cross करके आते हैं, इलीगल प्रोसेस के थ्रू आते हैं, क्योंकि आप BORDER गलत तरीके से क्रॉस करके आ रहे हो, आपको परमिशन नहीं है कि आप BORDER Cross करके अमेरिका के अंदर आ सको।
हजारों।
तो उन लोगों को अनडॉक्यूमेंटेड इमिग्रेंट्स कहते हैं। तो अमेरिका के अंदर जो भी लोग BORDER Cross करके घुसते हैं वो कैसे घुसते हैं? दो जगह से ही अमेरिका के अंदर घुसते हैं, जो कि है Canada and Mexico. Canada and Mexico दोनों जो कंट्री है अमेरिका से BORDER शेयर करते हैं। यहाँ पे लैंड यानी कि जो धरती है, जमीन है इनकी, वो जुड़ी हुई है। जैसे इंडिया पाकिस्तान का हो गया, इंडिया नेपाल का हो गया। जैसे आपने सुना होगा स्पेशली तीन साल से जब से बाइडन की सरकार है बहुत ज्यादा लोग BORDER Cross करके अमेरिका के अंदर आ रहे हैं, क्योंकि जब ट्रंप की सरकार थी तो वो लोग काफी स्ट्रिक्ट हो गए थे इस मामले में कि जो भी लोग BORDER Cross करेंगे उन्हें वापस तुरंत भेज दिया जाए, उन्हें आसानी से असाइलम के लिए ना दिया जाए। अगर आप सब अमेरिका लीगल तरीके से आना चाहते हैं, ऐसे BORDER Cross करके नहीं आना चाहते हैं, तो मैं आप सबके लिए एक कोर्स लेके आई हूं जिसमें अमेरिका आने के ए से लेके जेड तक के बहुत सारे डिफरेंट वीजाज हैं। लोगों को पता ही नहीं है उसके बारे में और वो सब फ्रॉड के झांसे में आ जाते हैं, एजेंट के झांसे में आ जाते हैं। एजेंट के थ्रू ही ये बेसिकली BORDER क्रॉसिंग होता है, ये आसान नहीं है। तो इसीलिए मैं सजेस्ट करूंगी आप लोगों को कि आप लीगल तरीके से आए। तो इसीलिए मैं जो कोर्स लेके आई हूँ उसमें आपको अमेरिका आने के सारे डिटेल्स दिए गए हैं, चाहे आप पढ़े लिखे हैं चाहे नहीं है, या आप टीचर हैं, म्यूजिशियन, आप किस तरीके से किस वीजा पे अमेरिका आ सकते हैं, ये सारा डिटेल मैंने दिया है अपने कोर्स में। और सेम चीज के लिए अगर आप एजेंट के पास जाओगे तो लिटरली आपसे लाखों रुपए वो ले लेगा और गलत रास्ते पे भी आपको भटका देगा। और मैं अभी बम्पर ऑफर दे रही हूँ, सेवेंटी परसेंट डिस्काउंट है मेरे कोर्स का। मेरा दो कोर्स है, एडवांस कोर्स में आपको दो कॉल असिस्टेंस भी मिलेगा, यानी कि आपका जो भी डाउट है, क्वेश्चन है, दो बार आप कॉल पे बात करके मुझसे वो रिजॉल्व कर सकते हो। जाएं जल्दी से कोर्स ले लें और लीगल तरीके से अमेरिका आने के बारे में जानकारी लें, रादर देन इलीगल तरीके से अमेरिका के अंदर घुसें, क्योंकि ये रास्ता इजी नहीं है गाइस, बहुत ज्यादा टफ है। कोर्स मेरे website fitlifebyamita dot com पे है, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगी, तो उसको क्लिक करना और डायरेक्टली आप मेरे वेबसाइट पे लैंड करोगे। वापस टॉपिक पे आते हैं गाइस, BORDER Cross कैसे करते हैं लोग, यहाँ तक कैसे पहुंचते हैं, मेक्सिको तक, कनाडा तक, ये डिटेल मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगी। मेक्सिको में मान लो वहां से आसानी से कोई भी उसको जंप कर सकता है, क्रॉस कर सकता है वो ग्रिल को। इसके बाद आप यहाँ US के अंदर आप अनडॉक्यूमेंटेड इमिग्रेंट कहलाते हो। जैसे आपने कूदा, जो BORDER है उस पर हर जगह आपको पुलिस ऑफिसर्स नजर नहीं आएंगे क्योंकि पॉसिबल नहीं है। सो रिसेंटली गाइस मैं एक ऐसे बंदे से मिली जो कि BORDER Cross करके अमेरिका आया है और वो चाहता नहीं था कि मैं वीडियो में उसको लूं, तो उसने अपनी पूरी स्टोरी मुझे बताई और वही स्टोरी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं आज के इस वीडियो में कि वो जब एंटर कर गया तो उसके बाद उसके साथ क्या-क्या हुआ और वो कैसे अमेरिका में आज की डेट में सरवाइव कर रहा है। तो आप एंटर कर जाते हो अमेरिका कंट्री के अंदर BORDER Cross करके, फिर आप वॉक करने लगते हो और कोशिश करते हो कि आप किसी पुलिस वाले के पास पहुंच जाओ, पुलिस चौकी पे पहुंच जाओ, या आपको कोई पुलिस देख ले कि आप BORDER Cross करके आ रहे हो। ये सबकी कोशिश होती है क्योंकि यहीं से आपका रियल प्रोसेस शुरू होता है। तो ऐसा नहीं कि आपको पुलिस से बचने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे लोगों की कोशिश होती है कि पुलिस मुझे देखे, मुझे पकड़े, ताकि आप लोगों की चीज़ें इजी हो आगे जाके लाइफ में अमेरिका के अंदर। तो वो उस बंदे ने बोला कि उनको चलना पड़ा, पाँच सात माइल उनको वॉक करना पड़ा, थोड़ा और आगे गया सिटी के करीब, तो वहां उनको पुलिस वाले मिले। पुलिस वालों ने उनसे पूछा सवाल कि आप कहाँ से आ रहे हैं, तो आपको अपनी कंट्री बतानी है। एक्चुअली जो भी लोग आते हैं एजेंट के थ्रू आते हैं BORDER Cross करके, तो ग्रुप में लोग आते हैं, मतलब पाँच दस जने साथ में एंटर हो रहे हैं, सबको इकट्ठा करा के एजेंट एक साथ घुसाता है। तो वो कंट्री के हिसाब से लोगों को अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट करके इंटरव्यू लेने की कोशिश करते हैं। तो आपको पुलिस फिर गाड़ी में बिठाती है, ठंड वगैरह है तो वो आपको ऑफर भी करेंगे कि आपको कुछ चाहिए, कोई दिक्कत है, कोई तबीयत खराब है, वो आपको ये सारी चीज़ें पूछेंगे। तो आप पुलिस से पकड़े जाना चाहते हो ताकि आपका असाइलम का प्रोसेस शुरू हो और आप फ्यूचर में लीगली अमेरिका में रह सको। पुलिस आपको जीप से, अपनी गाड़ी से पुलिस चौकी लेके जाती, और वो जनरल पुलिस चौकी नहीं होती, वो असाइलम वालों के लिए ही होती है। वो बॉर्डर्स पे जो होते हैं पुलिस चौकी पास में बॉर्डर्स के, वहां लेके जाते हैं। वहां आपको बड़े बड़े हॉल्स नजर आते हैं, वहां पे वो सबको बिठा देते हैं। बिठाने के बाद वो आपसे सवाल जवाब करेंगे, आपसे पूछेंगे तो आप कैसे एंटर किए, आपने उसका आंसर किया। उसके बाद आपको वो कहेंगे, आप जैसे भी आप आंसर करो, आप कह दो कि मैं BORDER Cross करके आया, ऑफ कोर्स आप अनडॉक्यूमेंटेड हो, आप इलीगल तरीके से आए हो, उनको पता है ये चीज। उसके साथ जो सबसे खास बात है, आपको ये रीजनिंग उनको देनी है कि मुझे मेरी कंट्री में, जिस भी कंट्री से आप आ रहे हो, नेपाल से आ रहे हो, पाकिस्तान से आ रहे हो, आपको रीजनिंग ये देनी है कि मेरी कंट्री में मेरे जान को खतरा है, इसलिए मैं अमेरिका आया हूं ताकि मैं सेफ रह सकूं, मेरी जान ना जाए। ये आपको उनको बहुत ही स्ट्रांगली बोलना है ताकि उनको बिलीव हो कि आप सच कह रहे हो कि आपके कंट्री में आपको जान का खतरा है। तो ऐसे ही लोग बोलते हैं वहां पुलिस वाले को। और जैसे ही आप आते हो वो लोग आपको फूड भी ऑफर करते हैं, क्योंकि जो BORDER Cross करके आते हो ना, बहुत ज्यादा चल के आते हैं लोग। इनफैक्ट BORDER Cross करते करते कईयों की तो मौत भी हो जाती है। इस पे मैं एनीवे सेपरेट वीडियो बनाऊंगी कि कैसे चीजें होती है। सबसे पहले वो आप फूड ऑफर करते हैं, उसमें आपको एक एप्पल जूस देते हैं, एक कुछ रोल जैसा देते हैं, चिकन का रोल होता है, एक बीन का रोल होता है। ये सारी चीजें मुझे उस बंदे ने बताई जो मैं आपको समझा रही हूँ। उसके बाद पुलिस वाला जिस हॉल में बिठाता है, उसके बाद वहां से वो आपको दूसरी पुलिस चौकी लेके जाते हैं। वहां पे आपका फिंगर प्रिंटिंग लेते हैं, बायोमेट्रिक्स करते हैं, सिग्नेचर वगैरह कराते हैं, डिजिटल सिग्नेचर जो होता है ना, तो आपसे डिजिटल सिग्नेचर कराते हैं। तो बेसिकली वहां पे आपका प्रोसेस शुरू होता है असाइलम का। तो वहां पे आपको सारी चीजें बहुत ही कन्विंसिंग तरीके से बोलनी होती है। वहां पे आपको यही दिखाना है कि आपके जान को खतरा है अपने कंट्री में, तभी आप असाइलम के लिए सीक कर रहे हो। सो असाइलम बेसिकली क्या होता है, अमेरिका में असाइलम का क्या रूल है? तो अमेरिका कंट्री ह्यूमन लाइफ की बहुत वैल्यू करती है। तो इन्होंने ये रूल बनाया है कि जो भी लोग अमेरिका, जिनको भी अपनी कंट्री में जान का खतरा है, वो लोग हमारी कंट्री में आके असाइलम के लिए सीक कर सकते हैं, असाइलम के लिए अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ हमारी कंट्री में वो सेफली रह सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट लेके जाते हैं वो असाइलम ऑफिस में और असाइलम फाइल करने के लिए आई फाइव एटी नाइन फॉर्म आपको मिलता है और वहां से आपका असाइलम फाइल होता है। इसमें आपकी सारी डिटेल्स भरते हैं, आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, जो जो चीजें आपसे वो पूछते हैं वो सब भरते हैं और ये क्या रीजन है कि आप अमेरिका के अंदर आए हो, आपकी कंट्री में कैसे आपको जान का खतरा था। तो बेसिकली अगर आप चाहो तो आप प्रूफ लेके आओ, आपको जान का रियली में कोई खतरा था तो वो लेके आओ। वैसे भी आपको यहाँ पे पूरा लंबा केस चलता है, ऐसा नहीं कि आपने वो कुछ प्रूफ दिखा दिया, कोई फोटो दिखा दी तो आपको असाइलम तुरंत मिल जाएगा, ऐसा नहीं होता है, प्रॉपर केस चलेगा यहाँ पे। तो उस फॉर्म को भरने के बाद, तो यहाँ तक का प्रोसेस गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये प्रोसेस जब तक आप क्रॉस नहीं करोगे तब तक आप नेक्स्ट प्रोसेस यानी कि इमिग्रेशन ऑफिस तक नहीं पहुंचोगे। सो, उसके बाद का प्रोसेस होता है कि आपको इमिग्रेशन ऑफिस तक ले जाया जाता है, वहां पे जज बैठा रहता है। इमिग्रेशन ऑफिस में आपको नोटिस का जो बेसिकली एक लेटर मिलता है, उस लेटर में आपके कोर्ट का डेट्स रहता है, जहां पे आप जज के पास जाते हो और जज के सामने अपना केस प्रेजेंट करते हो, अटॉर्नी के थ्रू केस आपका प्रेजेंट होता है। क्यों होता है? क्योंकि आपको प्रूफ करना है। आप खुद से जो बोलोगे तो ज़रूरी तो नहीं है, जज उस पर तो बिलीव नहीं कर सकता, तो आपको एक अटॉर्नी हायर करना ही पड़ेगा, क्योंकि बिना अटॉर्नी के आप ये केस क्लियर नहीं कर सकते हो। इस बंदे से मैंने बात की, उसने भी यही कहा कि उसका केस चल रहा है, अटॉर्नी के पास केस है। तो वहां पे आपको फॉर्म मिल गया, आपका असाइलम फाइल हो गया और उसके बाद आपको वो बा, बा, बाहर कंट्री के बाहर छोड़ देते हैं, यानी कि जो पुलिस चौकी पे रखे हैं वहां से वो आपको छोड़ देते हैं बाहर कि आप जाओ, जो भी आपके रिलेटिव्स हैं या कोई फ्रेंड्स हैं उनके साथ जाके रहो, लेकिन आप काम नहीं कर सकते क्योंकि तब तक आपके पास वर्क ऑथराइजेशन नहीं है। तो असाइलम फाइल होने के 150 डेज के बाद आपको वर्क ऑथराइजेशन ईएडी कार्ड मिलता है अमेरिका के अंदर। तो 150 डेज बेसिकली आप काम नहीं कर सकते हो लीगली। 150 डेज फिर क्या करते हैं लोग, जैसे ये बंदा 150 डेज क्या कर रहा है ना, इसने मुझे बताया आपके जो भी इंडियन जान पहचान के ऐसे आए रहते हैं उनके थ्रू कांटेक्ट निकाल के आप स्टोर्स वगैरह में काम मिल जाता है।
आपको कैश पेमेंट होती है, आपको कोई ट्रांजैक्शन ऑनलाइन नहीं होता, क्योंकि आप लीगली ऑथराइज नहीं हो अमेरिका के अंदर काम करने के लिए। तो आप कम पैसे में भी यहाँ सरवाइव करने के लिए रेडी हो जाते हो काम करने के लिए। तो इसीलिए ऐसे लोग जो भी आते हैं उनका जो स्टोर वाले हैं या जो भी उनको काम देते हैं वो भी फ़ायदा उठाते हैं, क्योंकि वो भी गलत काम कर रहे हैं इनडायरेक्टली। और 150 डेज में जैसे ही आपको ईएडी मिलता है फिर आप कोई भी जॉब कर सकते हो अमेरिका में लीगली, क्योंकि वो आपका वर्क ऑथोराइजेशन है। और जैसे मैंने बताया असाइलम जो आप फाइल करते हो इसका कोर्ट में प्रोसेस चलता है चार साल, पांच साल, दस साल तक का ये पूरा कोर्ट का प्रोसेस चलता है। It's not easy guys. वो दो साल से बंदा है अमेरिका के अंदर और उसने बोला हर साल वो अटॉर्नी को कम से कम दस हजार डॉलर देता है, यानी कि आठ लाख रुपए अप्रॉक्सीमेटली वो हर साल अटॉर्नी को देता है। और ये हर साल देता रहेगा जब तक उसका असाइलम अप्रूव ना हो जाए, उसे यहाँ का Green Card ना मिल जाए, जब तक केस चलेगा। बेसिकली आपको हर साल अटॉर्नी को इतना फी अप्रॉक्सीमेटली देना पड़ेगा। मैं बस एक्सपीरियंस अपना शेयर करती हूँ, जो भी मुझे इन्फॉर्मेशन चीजें पता चलती है अमेरिका के बारे में, इसे मेरा कोई एडवाइस मत समझना, बस मैं आप लोगों को एक इन्फॉर्मेशन देती हूँ अपनी वीडियोस से, और बस कोशिश यही करती हूँ कि मैं सही और सच्ची इन्फॉर्मेशन दूँ, क्योंकि बहुत सारे बहकाने वाले एजेंट्स दुनिया में भरे पड़े हैं। मैं नहीं चाहती कि मेरे व्यूअर्स जो हैं वो किसी भी गलत रास्ते पे भटके। आप सब मेरा कोर्स ले सकते हो जिसमें मैं लीगल तरीके से अमेरिका आने की सारी डिटेल्स दी है। मिलती हूँ गाइज आप सबको अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay fit, bye bye.